डिक्टेशन श्टार्ट होगा पांट सेकिन बाद श्टार्ट अत्याधुनिक अर्थ व्यवस्था वाले साथ देशों की समुहे जी सेवन के सिखर सम्मेलन में भारत की विशेश उपस्थिती इसकी बढ़ती आर्थिक ताकत का ही प्रमान है भारत इस समुहे का सदश्य नहीं है मगर हर वर्ष इसे विशेश तोर पर अमंत्रित किया जाने लगा है हालांकि इस बार इटली में आयोजित इस सिखर सम्मेलन में अफरिका दक्सिन अमेरिका और हिंद प्रसांत क्षेत्र के बारह विकास सील देशों के नेताओं को भी निमंत्रित किया गया था पर भारत को खास तवज्जों दी गई दर असल यह सम्मेलन एक एसे समय में आयोजित हुआ जब दुनिया में आर्थिक उथल पुथल मची हुई है रूस युक्रेन युद और हमास इसराइल संघर्स जारी है पूरी दुनिया अभी मंदी की चपेट में है यहां तक कि जी सेवन के सदस्य देश अमेरिका इटली जर्मनी फ्रांस ब्रिटेन कनाडा और जापान भी इससे बाहर निकलने की कोशिस कर रहे हैं मगर भारत की अर्थ व्यवस्था पर कोई प्रतिकूल प्रभाव नजर नहीं आ रहां अंतर राष्ट्रे मुद्रा कोश के मुताबिक भारत दुनिया की तेजी से उभरती अर्थ व्यवस्था है फीसद की भागीदारी से 40 फीसद पर पहुच गए हैं। भारत लगातार विकसित देशों के समानतर एक ताकत्वर समुह बनाने की कोशिस कर रहा है। उसी रणनीती के तहट G20 सम्मेलन के दौरान अफरिकी संग को भी समुहे में सामिल किया गया। इस तरह भारत वैस्विक दक्सिन के देशों को एक मंच पर लाकर एक नया आर्थिक मंच बनाना चाहता है। G7 के सदस्य देश इस बात को अच्छी तरह जानते हैं कि भारत सहित वैस्विक दक्सिन एक विसाल बाजार है। वहां सस्ते स्रम की उपलब्दता भी भरपूर है। हालां कि इस बार के सिखर सम्मेलन में प्रमुक रूप से दुनिया भर में बढ़ती महंगाई पर अंकुस लगाने, वैस्विक स्वास्थे सुविधाओं को बेहतर बनाने और कारबन उत्सरजन को कम करने समंधी रणनीतिया बनाने पर जोर रहा। पर रूस और चीन की वजह से बढ़ते तनाव को रोकने के उपायों पर भी चर्चा हुई जी सेवन समुहें के सभी देशों के साथ भारत के रिष्टे बेहतर हैं। और उनके साथ व्यापार वानिजे समंधी गतिविदिया निरंतर बढ़ रही हैं। जी सेवन का जोर उभरती अर्थ व्यवस्थाओं के साथ रिष्टे बेहतर बनाने पर हैं। इस तरह भारत इसमें मजबूत कड़ी साबित होगा। भारत के सामने फिलहाल कड़ी चुनवती चीन की तरप से हैं। चीन को लेकर जी सेवन देश भी वक्र द्रश्टी रखते हैं। इस दोर में जब सयुक्त राष्ट सुरक्ष्या परिशद कमजोर होता गया है। और जी सेवन वैस्विक मामलों में निरनायक साबित हो रहे हैं। वे भारत को विशेश रूप से अपने साथ जोड़े रखना चाहते हैं। तो निश्चय ही यह चीन के लिए चिनता का विशय होगा। रूस युक्रेन संघर्ज में भी भारत की मध्यस्तता को एहम माना जा रहा है। जबकि इन दिनों रूस की नजदी की चीन से बड़ी है। जैसा की प्रधान मंत्री ने G7 के मंच से यह संकल्प दोहराया की। वे पडोसी देशों से रिश्ते मधुर बनाने पर जोर देंगे। ताकि वे चीन की गिरफ्ट से बाहर निकल सकें। यह भी चीन के लिए रणनीतिक रूप से परिशान करने वाला है। G7 के इस सिखर सम्मेलन से भारत के लिए नई राहे खुलती नजर आती है। चिकित्सा पाठिक्रमों में दाखिले के लिए। आयोजित इस बार की राष्टी पात्रता सह प्रवेश परिक्सा यानि नीट को लेकर उठे विवादने एक बार फिर प्रतियोगी और प्रवेश परिक्साओं की विवस्नियता पर उठते सवाल गहरे कर दिये हैं। कुछ केंद्रों पर गलत पर्चा बांटने के बाद से ही विद्यारती आरोप लगाते रहे कि प्रश्न पत्र पहले ही बाहर निकल चुके हैं। मगर राष्टिय परिक्साओं एजेंसी यानि NTA लगातार उस आरोप को खारिज करती रही फिर नतीजे आये तो उसमें कई विसंगतियां देखी गई। 67 विद्यारतियों को पूरे 720 अंक मिले थे। करीब 1600 विद्यारतियों को क्रिपांक दिये गए। मामला सर्वोच नयालाई में पहुचा तो उसने इस्थिती स्पष्ट करने को कहा। मगर फिर भी NTA और सरकार की तरप से तरक दिया जाता रहा की परिक्षा का परचा बाहर नहीं गया। उत्तर पुस्तिकाओं की जांच में कुछ त्रूटी हो सकती है। उसके लिए एक जांच समीती गठित कर दी गई। सोलहे सो विद्यार्तियों को दुबारा परिक्षा में बैठने की सहूलियत दी गई। मगर अब सबूत सामने आने लगे हैं कि प्रश्नपत्र पहले ही बाहर हो गया था। इससे एक बार फिर NTA की साख दूमिल हुई है। इस संस्था का गठन ही इस मकसद से किया गया था। कि यह पूरी पारदर्सिता के साथ और चौक चौबंध तरीके से प्रतियोगी तथा प्रवेश परिक्षाओं का आयोजन करेगी। इससे नकल माफिया पर अंकुस लगेगा जिस तरह पूरे देश में नकल माफिया का जाल फेल चुका है। और वे सक्त से सक्त पहरे में भी सेंधमारी करने में माहिर हो चुके हैं। उससे पार पाने में अनि टिये को एक कारगर तंत्र माना जा रहा था। मगर वह भी विफल हो चुका है। इंजीनियरिंग और मेडिकल प्रवेश परिक्षाओं की परचे फोडने में सबसे अधिक कोचिंग संस्थानों का हाथ देखा गया है। राज्य सेवा आयोग की परिक्षाओं तक में वे सेंध लगाते पाए गए हैं। उन पर नकेल कसने का अभी तक कोई पुकता तंत्र नहीं बन पाया है। परिक्षाओं में धांदली होनहार विद्यार्थियों के भविश्य से खिलवार और व्यवस्था में अउसत तथा एयोग्य लोगों की फोज जमा करते जाने की कोशिस है। बीना द्रड राजनीतिक इच्छा सक्ति के इस प्रवर्ति पर अंकुस लगाना मुश्किल है। समाप्त। दोस्तु इस लिक्टेशन का पीडियो फाइल अपने टेलिग्राम चैनल स्टडिवीद आज पर स्वामे पर डाल लखा है।